करते हैं आपकर दो अमीर करती हूं का बच्छे हूंगी अपनी पढ़ाई अच्छे से करते हूंगे मैं मीना राणा आईटीटी वर्चिक फ्लास में आपकर स्वागत करती हूं हम पढ़ रहे ही क्लास 7 को मैस्ट चैप्टर हमारा चल रहा है स्वेक्शन इंडेटिमर स्वेक्शन इसमें हमने एक्टर साइज 2.2 की कुछ प्रेशन की थे और आज हम प्रेशन नंगर 7 की स्टार्ट करेंगे चलिए जबते हैं तो देखे हमारे पास है आपको फाइंड करना है वन अपॉन टू ओ टू ओ त्री अपॉन पॉर तो देखे इसका स्वेक्शन करते हैं देगी हमें निकालना है वन अपॉन टू ओ आफ फॉस्ट में आपका तू होल्टी अपॉन फोर ठीक है तो यहां पे यह ओफ का मतलब होता है इंटू आप यह ओब तू होल्टी अपॉन फोर देखे इस निक्स ट्रेक्शन को हम पहले इंप्रॉपर बनाएंगे बन अपॉन टू ऐसे ही रहेगा तो फोर टू जो एट और यह हो जाएगा ऐगा एलेवन अपॉन फोर ठीक है अब देखे नियो मिनेटर को नियो मिनेटर के साह ह इसको हमें बनाना है इसको हमें बनाना है मिक्स ट्रेक्शन फरेक्शन मिंक्स ट्रेक्शन में one hole mix section में हम इसको लिखेंगे यह आएगा one hole three upon eight चीक है यह इसका answer है इसको copy कीजिए अब लोग नेक्स यह मारे पास one upon two of four hole two upon nine second question है इसका one upon two का निकालना है हमें देखिए इसका second part से one upon two of four hole two upon nine तो आफ का मतलब होता है multiply इसको गुणा करेंगे हम एक बटा दो multiply by four hole two upon nine इस मेक्स fraction को हम बनाएंगे improper fraction तो देखिए one upon two multiply by nine नौचको 36 और यह हो जाएगा 38 upon nine चीक है अब हम करेंगे numerator को अंस को अंस के साथ one multiply by three 38 upon two multiply by nine तो यह आ जाएगा आपका 38 upon 80 चीक है अब यह improper fraction में आ गया है जी आइस की भरोली खाल बेटा आपकी नोट्पुक कहा है आप इसको हम लिखेंगे 38 को आप डिवाइट करेंगे 18 से ठीक है तो यह आ जाएगा आपका 18 तूजे यह आएगा two तो यह आ गया two answer आपका आजाएगा two whole two upon eighteen तो यह आपका आंसर आ गया है चीक है next question है विध्या और प्रताप went for a picnic dear mother gave them a water bottle that containing five liter of water विध्या consumed two upon five of the water and प्रताप consumed the remaining water चीक है तो विध्या और प्रताप जोने किसी पिक्निक के लिए गए है उनकी मदर ने उनको पांस लिटर की एक water bottle दी चीक है जिसमें से विध्या ने कितना consume किया है two upon five चीक है और जो बचा हुआ अब आपको यह बताना है कि विध्या ने कितना लिटर पानी दिया है तो आप क्या लिखेंगे यहां पे सॉलुशन बन में यहां लिखेंगे आप वाटर कंजूंड बाई विध्या तो विध्या ने कितना है वाटर कंजूंड किया है तो देखिए विध्या ने किया है two upon five of five liter five कितने लिटर है कितने लिटर दिया था मदर ने five liter छीटेट है तो देखिए two upon five और फाइब लीटर हमें निकालना है इसको हम कैते निकालेंगे आप को करेंगे हम तू अपॉन फाइब यहां से यह कटके कितना लिटर आ जाएगा टू लिटर एक तो विद्या ने कितना पानी कंजूंड किया है तू लिटर तो यही हमें निकालना था कि how much water did विद्या drink विद्या ने कितना पानी किया है तो लिटर फ्रेक्शन अब आपको निकालना है what fraction of the total quantity of water did प्रताप drink तो हमने जो प्रताप ने पानी कंजूंड किया है वाटर पिया है उसका भी हमें fraction निकालना है तो पहले हम वो निकालेंगे कि प्रताप ने कितना पानी किया है तो देखिए पांस लिटर में से दो लिटर तो विद्या ने पी जिया है चीक है अब हम लिखेंगे तो प्रताप कितना पियेगा वाटर प्रताप ने कितना लिटर पिया है तो देखिए दो लिटर जब विध्या ने पिया है तो टोटल हमारे पास पाइव लिटर था ठीक है तोटल फाइव लिटर पानी था दो लिटर विध्या ने पिय दिया है तो इस दो लिटर को हम सबट्रेक्शन करेंगे तो टोटल पानी में से तो यह आ जाएगा आपका दिपूंट थी लीटर। चीख है तो पहले ने ये बताना है कि प्रताब में कितना लीटर कंजूंड किया है तो प्रताबने 3 लीटर क्या है लेकिन हमें क्या क्या पूझा है कि total quantity of water did प्रताब drink तो अब हमें लीटर में नहीं बताना हो, हमें बताना हो fraction में, ठीक है, तो हम लिखेंगे यहाँ पर, तो देखिए, total liter कितना है, 5 liter, प्रताब ने 3 liter किया है, तो आपको fraction में बता है, टोटल जो क्वांटिटी होती है तो आप लिखेंगे वाटर प्रताब 3 अपोन 5 लीटर ठीक है? क्योंकि 5 उसके पास उनके पास टोटल पानी था, 3 लीटर उन्होंने पिया है, प्रताब ने पिया है, तो यह इसका फ्रेक्शन आजाएगा, तो यह इसका आंसर होगा. ओके? चलिए. अब नेक्स्ट हमने अभी तक हम क्या काम कर रहे थे? अभी तक हम फ्रेक्शन को होल नंबर के साथ मुल्टिप्लाई कर रहे थे. ठीक है? अब नेक्स्ट जो हमारा एक्ससाइज है, किस कॉंसेट के बेस है? वो है हमारा फ्रेक्शन को फ्रेक्शन के साथ हम कहत मुल्टिप्लाई करते हैं 2.3 में आपको पूरा इती पे बेस्ट कुशिन है चलिए पहले देखते हैं कि किसी फ्रेक्शन को फ्रेक्शन के साथ किस तरह से मुल्टिप्लाई करते हैं देखिए मुल्टिप्लिप्लिकाशन को फ्रेक्शन करते हैं मुल्टिकाशन व तरह से फ्रेक्शन के सा थे पहले प्रेक्शन करते हैं यानि किसी fraction को हम जब किसी दूसरे fraction के साथ multiply करते हैं इस तरों के किया जाता है तो heading आ लिए अप्रोग तो देखिए example से करते हैं एक तो इसको करते कैसे हैं पहले तो देखिए one upon two multiply by three upon five तो यहाँ पर देखिए यह fraction है यह बिन्न है और दूसरा भी बिन्न है तो हम क्या काम कर रहे हैं एक बिन्न को दूसरे बिन्न के साथ बुना कर रहे हैं यानि कि multiply कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या आजाता है प्रोड़क्ट ओफ नूमेरेटर अपन में आएगा प्रोड़क्ट ओफ दिन्यूमेरेटर तो यहाँ पर हमने क्या कहा प्रोड़क्ट का मतलब क्या होता है देखिए 1 इंटू 3 तो 1 को मैंने 3 के साथ multiply किया है तो इन दोनों को multiply करने के बाद जो आता है उसको उसको product कहते हैं 3 के equal आता है, जैसे यहाँ पर 2 को multiply किया था, 2 multiply 3, 6, तो यहाँ पर देखिए, इन दोनों को factor होते हैं, ठीक है, और यह होता है product, तो product क्या होते हैं, जब इन दोनों numerator को हम आपस में multiply करेंगे, तो वो ही उसको product निकलता है, ठीक है, या फिर इसको आप ऐसे लिख सकते हूँ, 1 multiply by 3, upon में 2 multiply by 5, ठीक है, तो देखिए, 3 बंजे 3, यह product आगया इसका, और upon में 5 तूजे 10, यह इसका product आगया है, इन denominator यानि की हर का और अन्स का, ठीक है, ठीक है, तो दो fraction को हम किस पर आपसे multiply करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, कोई भी भिन आपक में cut में ही रही थी, तो हमने सीज़े सीज़े product लिख दिया है, अब देखिए, 3 upon 10, यह हमारे कौन से भिन में है, proper fraction में है, अगर यह improper में होता, तो हम इसको बनाते, proper fraction या mixed fraction में इसको convert करते, तो यही आपे answer हो जाएगा, ठीक है, चलिए, यह तो easy था, next question करते हैं, let's suppose आपके पास यह है, 2 upon 6 और multiply हो रहा है यह, किस से 12 upon 4 से, ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या काम करेंगे, यहाँ पे हम, हम यह देखेंगे, कि यह उपर और नीचे कहीं कट रहा है, तो इसको पहले हम काटेंगे, कटने का मतब क्या है, कि 2 की table में देखिए, 2 upon 2 और 2 3 जे, 6 आ रहा है, ठीक है, दोनों एकी number के table में आ रहे थे, तो हमने इन दोनों को काट दिया है, 2 upon 2 आया है, और 2 3 जे, 6 आ रहा है, ठीक है, अब यहाँ पे देखिए, 4 की टेबल में 4 बंजे 4 और 4 3 जे 1, 4 एकम 4 और 4 किया 12, ठीक है, अब देखिए हमने क्या काम कर दिया है, यहां भी कार्ड दिया है, इसको simplest form में हमने convert कर दिया है, ठीक है, या तो आप यहां कीजिए, या तो फिर आप आगे करके उसको बाद में कीजिए, लेकिन वहां पर आ 1, यहां पर 1 बचा कटके, और यहां पर क्या आगिया है, 3, ठीक है, और यहां पर क्या बचा, 3 multiply by 1, ओके, तो अब हम क्या करेंगे, 3 बंजे 3, और 3 बंजे 3, अगें देखिए, यह क्या हो रहा है, दोनों 3 की टेबल में आ रहे है, 3 बंजे 3, और 3 बंजे 3, तो यानि की 1 अ एक में 1, ठीक है, तब को समझ में आ गया यहां तर, तो नेक्स्ट एक्सराइज में हमारा, इसी के बेस्ट हमारी क्वेशन है, तो बाखी प्रैक्सिस हम, क्वेशन के माध्यम से करेंगे, क्वेशन से करेंगे, ठीक है, एक्सराइज 2.3, इसका क्वेशन नंबर 1 है आपके पास, 1 अपोन 4 आफ, 1 अपोन 4 आफ, A में है, 1 अपोन 4, B है आपके पास, 3 अपोन 5, और C पार्ट से आपका, तो कॉपी कर दीजिये साथ-साथ, 4 अपोन 5, अभी मैंने आपको बताए था, आफ का मतलब होता है, मल्टिप्लाई करना, इंटू करना, चीक है, जी आई सी भरोली खाल, बैटर आप लोग सीधे बैठिये, तो देखिए, फॉस्ट करेंगे हम, 1 अपोन 4 आफ, 1 अपोन 4, तो देखिए, आफ का मतलब होता है, इसको हम यहीं पर करेंगे, 1 अपोन 4 मल्टिप्लाई बाई 1 अपोन 4, तो देखिए, नुमेरेटर, नुमेरेटर के साथ होगा, तो 1 अपोन 4 फूर्जे, 16, तो यहीं आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, फिर 2 पार्स आपका है, 1 अपोन 4 और 3 अपोन 5, तो अपोन 4 मल्टिप्लाई बाई 3 अपोन 5, तो देखिए, नुमेरेटर का नुमेरेटर के साथ होगा, तो 3 बंजे 3 अपोन 4 पंजे 20, 4 फाइजे 20, चीक है, यह आंसर हो गया है, यह इसका आंसर निकल गया है, ऐसे ही सी पार्स है आपका, 1 अपोन 4 और 5 है, तो इसको सीजे मल्टिप्लाई कर लेंगे, 4 अपोन 5, चीक है, आप देखिए, नुमेरेटर और नुमेर डिनुमेरेटर, दोनों में 4 है, तो हम इसको इसके साथ कैंसर देंगे, चीक है, तो यहां पर आजाएगा, 4 बंजे 4, 4 बंजे 4, तो यह कितना आजाएगा, 1 अपोन 5, इस तरह से हम इसको कॉपी कर लीजिए, यह इसका आ इसकी का B पार्ट से है, सेकंड पार्ट है, 1 अपोन 7 ऑफ, 7 ऑफ, A पार्ट से है आपके पास, 2 अपोन 9, B पार्ट से है, 6 अपोन 5, और C पार्ट से है, 3 अपोन 10, ठीक है, तो इसको करते हैं, देखिए, A पार्ट से आपका है, 1 अपोन 7 ऑफ है, तो मुल्टिप्लाई करेंगे, 2 अपोन 9, तो देखिए, यह आजाएगा, 1 मुल्टिप्लाई बाइ 2, और 7 मुल्टिप्लाई बाइ 9, तो देखिए, यहां ते कुछ भी नहीं कट रहा है, तो 2 बंजे 2 और 9, 7 नाइन जे 63, यह इसका आंसर आजाएगा, चीक है, इसी का सेकंड पार्ट से, 1 अपोन 7 ऑफ, 1 अपोन 7 ऑफ, 6 अपोन 5, तो देखिए, यह क्या आजाएगा, 6 अपोन 5 को हम लिखेंगे, तो यह आजाएगा, 1 मुल्टिप्लाई बाइगा, 6 अपोन 7 मुल्टिप्लाई बाइगा, 5 तो यह आजाएगा, 6 अपोन 35 और यही इसका आंसर है, चीक है, और एक क्वेशन आप लोग करेंगे, चीक है, 1 अपोन 7 इसको आप लिख सकते हैं, 1 अपोन 7 मुल्टिप्लाई बाइगा, 3 अपोन 7, इसको आप निमरेटर को हाद को हाद को हाद के साभ अपोन 8 तो हाद क सब्सक्राई करूगे, अपन cz जीक है, अपन्स एक क्वेशन आप क्वेशन नमबर 2, मुल्टिप्ला अपन एगा, 10 अपोन 9 अपोन 10 अपर सकते हैं, 4 तो तो, मुल्टिप्लाई करना है चिaking फूर्ट हमारे पास है टू अपोन थरी म 不कैं करना है हमें टू होल तू अपोन से तो देखिए इसको मत्टिप्लाई करेंगे तो इसको पहले बनाएंगे आप इंप्रॉपर ट्रेक्शन तो तू अपोन थरी si ठीक ओर 6 और 2 हो जाएगा एट अपोन थ्री तो देखिए यहाँ से टू इंटू एट मर्टिप्लाइ में थ्री द्रीज़ आजाएगा नाइन थी इंटू थी आजाएगा शिक्स्टीन अपोन नाइन तो यह कटेगा नहीं इसको हम क्या लिखेंगे निक्स ट्रेक्शन बराएंगे इसका तो देखिए इसको आप करोगे जिवाइड नाइन से नाइन बंजे नाइन माइनस हो जाएगा और यह आजाएगा तो इसको हम निक्स ट्रेक्शन में किस तरों से बनाएंगे वन होल सेवन अपोन नाइन यहीं इसका आंसर हो जाएगा चीके इसका जो सेकेंड पार्ट है वो है तो अपोन सेवन मल्डिप्लाइबाइब सेवन अपोन नाइन तो देखिए हमें क्या काम करना है यह सेवन सेवन कट रहा है तो यह कितना आजाएगा तो यह कितना आजाएगा तू अपोन नाइन यह इसका आंसर आजाएगा ऐसे ही नेक्स थर्ड क्वेशन है आपके पास ट्री अपोन एट बाटिप्लाइबाइब सिक्स अपोन फोर चीक है तो हमें क्या काम करना है अगर यह कटता है तो पहले ही काट देंगे इसको तू से कटेगा टू टू जे फूर और टू त्री जे शिक्स चीक है यह कट चुका है तो यहाँ पर आयाएगा ट्री मृटिप्लाइबाइबाइब ट्री आपोन एट मृटिप्लाइबाइब टू तो त्री जे नाइन अपोन फिक्स्टी इंप्रॉपर में है यह लोवस्टर्म में है यही इसका आंसर हो जाएगे तो इसका ही क्वेशन आप हमबग करेंगे 1 अपोन 3 है मृटिप्लाइबाइब bouncing अपोन 8 झाले बच्चो आज हमन एकर साइस तू को इनकी को कशिन किये है और fraction को Israe के साहत है कि क्वेशन किये seperti बेद क्रिक है